नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों को अंदर अंदर बुखार रहता है, चाहे वो टाइफाइड का बुखार हो, चाहे हल्का फुल्का मलेरिया हो और हड्डी पे बुखार रहता है, अंदर बुखार रहता है और ठीक नहीं हो रहा है, बहुत सी दवाइयाँ करा ली हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो है। उन लोगों को ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों देखिए, कई लोगों को बुखार जो आता है वो नॉर्मल बुखार होता है तो cefixime tablet से ठीक हो जाता है, साथ में जो बुखार की टैबलेट होती है उसे देने से ठीक हो जाता है। और कई लोगों को अंदर अंदर हल्का फुल्का मलेरिया बना रहता है, मलेरिया की वजह से बुखार क्या है कि नहीं ठीक होता है, साथ में टाइफाइड बन जाता है तो ठीक नहीं होता है, जिसे मोती झरा कहते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन है इन सभी प्रकार के बुखारों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि बुखार है जो ठीक नहीं हो रहा है तो आप इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं इस्तेमाल करना है। तो देखिए, सबसे पहले जो है cefixime tablet है और एबोट कंपनी की है, ये एक जेनरिक प्रोडक्ट है, तो आप इसकी जगह पे एथिकल जैसे कि सीफोलैक टैबलेट आती है, बहुत सारे ब्रांड आते हैं, तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक सौ सात रुपये एम आर पी है और सेफिक्सिम इसमें दो सौ एम जी होता है एक टैबलेट में। साथ में फीवर उतारने के लिए है ibugesic tablet, ibuprofen and paracetamol. ये बीस गोलियों का पत्ता होता है, तीस रुपये का पत्ता आता है। आइबुप्रोफेन इसमें चार सौ एम जी होता है और पैरासीटामोल इसमें तीन सौ पच्चीस एम जी होता है, ठीक है। और जो तीसरी टैबलेट है वो है lariago tablet, यानी कि क्लोरोक्विन फॉस्फेट टैबलेट होती है ये, और ये मलेरिया के बुखार को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है और अंदरूनी बुखार को ठीक करने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। जैसे कि अंदरूनी बुखार, अंदर अंदर बुखार रहना, हाथ पाँव में दर्द रहना और खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा गर्म हो जाना, झुरझुरी आ जाना पूरे शरीर में, तो उस प्रकार के बुखार को ठीक करने के लिए इन इस कॉम्बिनेशन इस कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल किया जाता है। तो जिनको ये प्रॉब्लम है, इन तीनों में से एक एक गोली निकाल के सुबह शाम सुबह शाम खाना खाने के बाद लेनी चाहिए और तीन दिन से लेके सात दिन तक इसका इस्तेमाल करना चाहिए। साथ में अगर आइबुप्रोफेन आपको गैस वगैरह करती है तो साथ में जो रेंटेक टैबलेट आती है, रेनिटेक रेनिटाडाइन एसिलॉक टैबलेट आती है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और साथ में अगर खांसी जुकाम बुखार भी है, खांसी वगैरह भी है, तो साथ में कफ सिरप भी ले सकते हैं, जैसे कि ये एलेक्स कफ वगैरह आता है, उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये जो फार्मूला है ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको अंदरूनी बुखार रहता है, ठीक नहीं हो रहा है। आप तीन दिन तक इस्तेमाल कीजिए, आपको अगर फ़र्क लगता है तो आ, सही है, आप सात दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं। और नहीं ठीक हो रहा है तो फिर आप डॉक्टर से ज़रूर मिलिएगा, डॉक्टर को दिखाइएगा, उनसे जांच करवाइएगा खून की, ठीक है। और बिना जांच के वैसे भी आप इसे नहीं लेना है, आपने डॉक्टर की सलाह के साथ में ही इस्तेमाल करना है। जब वो चेक कर लेंगे आपको और फिर आपको बता देंगे कि आप पूछ सकते हैं कि ये दवाइयाँ हम ले सकते हैं, तो वो आपको बता सकते हैं, ठीक है। या फिर आप अपने फार्मासिस्ट से भी सलाह ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के इसका उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों इनका वैसे कोई नुकसान तो नहीं होता है ज़्यादातर, फिर भी अगर इसको लेने से आपको पूरे शरीर में खुजली होना, दाने निकलना या फिर उल्टी, घबराहट, मतली, चक्कर, कब्ज़ बनना, पेट में गैस बनना, अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम लगती है आपको तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। दोस्तों आप इसे तीन दिन एक बार ज़रूर लेके देखिएगा डॉक्टर की सलाह के साथ में। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।